Hello and welcome back to Monika Style. तो सबसे पहले आप लोग बताइए कि मेरी यूट्यूब फैमिली कैसी है, अच्छी है ना? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक पोनी बना ली है। पोनी बनाने के बाद उसमें मैंने ना मीडियम साइज़ का डोनट बन इंसर्ट कर दिया है और चारों साइड से इसको टाइट करने के लिए मैंने एक एक पिन लगा दी है। आप चाहो तो यहाँ पे दो भी लगा सकते हो, बट मैंने चार लगाई है जिससे कि ये बहुत ही अच्छे से सिक्योर हो जाए। अब इसको अच्छे से सिक्योर करने के बाद पोनी के हेयर को हम नीचे की साइड अच्छे से फैला लेंगे। देखिए इस तरह से करके फैला लिया है और ऊपर से मैंने एक रबर बैंड लगा दिया है। तो यहाँ पे मैं ना मैंने अपने ड्रेस के मैचिंग का ही यूज़ किया है। और उसके बाद देखिए इस तरह से हेयर को थोड़ा सा फैला लेंगे, यानी कि आधा डोनट बन हमने कवर कर लेना है। अब जहाँ तक हमने हेयर को फैलाया है ना डोनट बन पे, वहाँ पे लास्ट लास्ट दोनों कॉर्नर पे हम एक एक पिन लगा देंगे। उसके बाद नीचे के हेयर को हम सिंपली टू पार्ट में डिवाइड करेंगे, क्रॉस कर देंगे और अच्छे से कोम करते हुए और फिंगर की हेल्प से इसको एकदम प्रेस करके हम ऊपर के साइड लाएंगे और जो ऊपर का डोनट बन हमारा खुला हुआ है उसको हम अच्छे से कवर कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरह से करेंगे और पूरे हेयर को हम नीचे की साइड से इस तरह से राउंड करके ऊपर के साइड ले जाएंगे और जहाँ पे भी लास्ट वाला हेयर आता है ना तो अंदर सिक्योर करके पिन लगा देंगे। सेम हम दूसरे साइड के भी हेयर को करेंगे, जैसे हमने पहले वाले को मूव किया था ना उसी तरह से हम इस दूसरे साइड के हेयर को भी कर लेंगे। ऊपर की साइड लेकर के जाएंगे और लास्ट वाले हेयर को अंदर इंसर्ट करके पिन अप कर देंगे। तो आप देखो कितना beautiful simple and self hair style बन के रेडी हो गया। आप इसको करवा चौथ में, दीपावली में, वेडिंग पार्टी में, जहाँ भी आप बनाना चाहो सेल्फ इसको बना सकते हो। यकीन मानिए फ्रेंड्स बहुत सिंपल बहुत इजी है और बनने के बाद तो बहुत ही प्रिटी लगता है। थोड़ा सा इसमें गजरा वगैरह लगा लेना ना तो बहुत सुंदर लगेगा। I hope कि आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट प्यारे से वीडियो के साथ। Bye bye, thanks for watching.